Hello my dear friends and my dear students, I, I hope you are doing very well. This is Mithilesh Vishwakarma and I welcome you all to my YouTube channel VSM Academy, the spirit of education. So guys, last video में मैंने फिनिश किया था MATHEMATICAL LOGIC, जिसमें टोटल पाँच एक्सरसाइज थे। मैंने हर एक्सरसाइज के कॉन्सेप्ट को फिनिश किए एंड हर एक्सरसाइज से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस थे, प्रॉब्लम्स थे, मैंने सॉल्व किए, राइट। अभी जो मैं नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूँ ये आपका मैथमेटिकल, मैथमेटिक्स पार्ट टू का, uh, first chapter, that is derivative. आप इसे Differentiation बोले या derivative बोले, दोनों का मीनिंग यहाँ पे सेम रहेगा, राइट। मैं ये स्टार्ट करने जा रहा हूँ चैप्टर एंड इस चैप्टर में भाई कई लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, बहुत लोगों को ये चैप्टर डिफिकल्ट भी लगता है। उसका रीज़न ये है कि अगर हमें फॉर्मूले याद ही नहीं रहेंगे तो हमें ये डिफिकल्ट ही लगने वाला है, क्लियर। सो आप क्या करो, जब भी मैं लेक्चर स्टार्ट करूँगा अपने पास एक नोटबुक रखो एंड उस नोटबुक के अंदर जो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, जो भी मैं आपको सिखाऊंगा, उसको एज ए नोट्स बनाते रहो, सो दैट कि जब आपका बोर्ड एग्जाम आएगा तो आपके पास एक नोट्स रहेगा, आपके पास एक रेफरेंस नोटबुक रहेगी जिसको आप ऑटोमेटिकली रिफर कर सकते हो एंड आपके जो भी डाउट्स रहेंगे वो आप सॉल्व कर सकते हो। इन केस अगर आपको कोई भी डाउट आते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए एंड वो सारे डाउट्स मैं आपको ऑटोमेटिकली सिंप्लीफाई या सॉल्व कर दूंगा। ओके गाइज, ज़रा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's start the journey of numbers and calculations. आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो मैथमेटिक्स पार्ट टू का फर्स्ट चैप्टर है, दैट इज़ Differentiation. ऑलरेडी कई लोगों को ये चैप्टर बहुत डिफिकल्ट लगता है, बट ऐसा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब कुछ आपके दिमाग का खेल है। जितना आप सोचोगे चीज़ें डिफ़िकल्ट हैं आपको डिफ़िकल्ट होती जाएंगी, जितना आप सोचोगे चीज़ें आसान हैं तो आपको आसान होती जाएंगी, राइट। तो आज के लेक्चर में मैं सबसे पहले व्हाट इज़ Differentiation एग्जैक्टली होता क्या है वो एक्सप्लेन करूँगा, उसके कुछ बेसिक फॉर्मुलेज दूंगा एंड पूरे Differentiation चैप्टर या इसको मैं derivative बोलूँ, राइट ना, इस चैप्टर को फिनिश करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, कौन कौन से फॉर्मूलेस की ज़रूरत पड़ेगी, वो सारी चीज़ें मैं वन बाय वन आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसके Definition की बात करता हूँ। The rate of change in function, okay, the rate of change in a function. मेरे पास कोई भी फंक्शन है एंड वो फंक्शन आपका किस तरीके से चेंज हो रहा है, राइट। मान लो अगर आपका फंक्शन y है, राइट, तो मान लो उसके अंदर चेंज हुआ delta. What is delta? Rate of change, ठीक है। यहाँ पे डेल्टा क्या होता है आपका? Rate of change. तो y के अंदर डेल्टा y चेंज हो रहा है, और अगर मैं बोलूँगा x, तो x के अंदर क्या हो रहा है? डेल्टा x चेंज हो रहा है। ये जो आपका डेल्टा होता है वो होता है आपका नॉर्मली स्मॉल इंक्रीमेंट, मतलब अगर ये मेरा पूरा एक लाइन है, राइट, जिसका लेंथ क्या है फॉर एग्जांपल y, तो ये जो छोटा सा पार्ट होगा वो क्या हो जाएगा आपका एक तरह से डेल्टा y, कंफर्म। सो एक तरह से हम ये बात करते हैं। सो, कभी भी अगर हम बात करेंगे कोई भी फंक्शन, किसी भी फंक्शन में अगर चेंज हो रहा है, समथिंग रेट ऑफ चेंज, चाहे वो आपका फॉर एग्जांपल ग्रोथ है या फॉर एग्जांपल डिफ्रेंशिएशन है, चेंज तो हो रहा है। जब वो चेंज होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, Differentiation. अगर मैं इसका Definition की बात जाऊँगा mathematically, the rate of change of y with respect to x, इसका मीनिंग ये होता है, जैसे मैं आपको बोलूँ कि y एक एरिया है और यहाँ पे x क्या है उसका लेंथ, राइट। फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ जो मेरा एरिया है किसका है, रेक्टेंगल का। The rate of change of area of rectangle with respect to its length, मतलब क्या होता है कि जब कभी भी आपके पास लेंथ होगा, राइट ना, अगर आप लेंथ को कम करोगे ज़्यादा करोगे, अकॉर्डिंगली क्या होगा, मेरा एरिया भी बढ़ेगा, राइट। तो मेरा एरिया चेंज हो रहा है, किसकी वजह से चेंज हो रहा है गाइस, आपके एक्स की वजह से। यहाँ पे एक्स कौन है, length. That means the rate of change of area with respect to length is something called as your differentiation. Clear? जो dy by dx होगा, इसका Definition की बात करेंगे तो dy by dx is always equal to limit delta x tends to 0 delta y divided by delta x। अब ध्यान देना, ये एग्जैक्टली मैंने क्या लिख दिया। आपको आपको एक स्टेटमेंट देता हूँ, अब function is continuous if and only if it is differentiable. Okay, बड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आ, आपका देखा जाए तो ये लाइन बन जाती है, क्योंकि कोई भी फंक्शन अगर कंटिन्यूअस होगा तो ही वो डिफरेंशिएबल होगा, वाइसे वर्सा बोल सकता हूँ। मतलब अगर कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो उसको मैं क्या बोल सकता हूँ, कंटिन्यूअस। तो मैं आपको दोनों तरीके से बात करूँगा कि अगर आपका फंक्शन कंटिन्यूअस है तो मैं उसे डिफरेंशिएबल बोल सकता हूँ। दूसरे तरीके से अगर आपका फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो उसमें कंटिन्यूअस बोल सकता हूँ। इफ एंड ओनली इफ का मीनिंग क्या होता है, कंडीशन दोनों के ऊपर है, कंटिन्यूअस से डिफरेंशिएबल के ऊपर, डिफरेंशिएबल के ऊपर कंटिन्यूअस है। ये तो मैंने आपको स्टेटमेंट वाइज दिया। अब इसका मीनिंग क्या होता है ध्यान से सुनना। अगर मैं ज्योमेट्री वाइज जाता हूँ, ध्यान देना गाइस, ज्योमेट्री वाइज अगर मैं ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट के थ्रू एक्सप्लेन करूँ, क्लियर, तो होता क्या है, मेरे पास अगर ये फंक्शन है that is y is equal to f of x, मतलब मैं y बोलूँ या एफ ऑफ एक्स बोलूँ, दोनों का मीनिंग क्या होता है, सेम, ठीक है, याद रखना y और एफ ऑफ एक्स दोनों डिफरेंट नहीं है, दोनों सेम चीज़ है। मतलब y भी फंक्शन है, एफ ऑफ एक्स भी फंक्शन है। तो ये मेरा एक फंक्शन है जो कि स्टार्ट हो रहा है x is equal to a से और एंड हो रहा है x is equal to b पे। अब ध्यान देना, अगर आप ध्यान दोगे तो इस x इक्वल टू ए से x इक्वल टू बी के बीच में जितने भी पॉइंट्स हैं कहीं पर भी ब्रेकिंग पॉइंट नहीं है, मतलब एक कंटिन्यूअस लाइन है। देख रहे हो आप लोग, ये पूरा कंटिन्यूअस लाइन, जैसे कहीं पे ब्रेकिंग पॉइंट ऐसा बीच में ब्रेक होकर के फिर स्टार्ट हुआ, ऐसा कुछ नहीं दिया है, ये पूरा कंटिन्यूअस लाइन है। अगर ये कंटिन्यूअस लाइन है दैट मीन्स ये कंटिन्यूअस फंक्शन हो गया। अगर ये कंटिन्यूअस फंक्शन हो गया मतलब ये डिफरेंशिएबल होगा, मतलब अगर कोई भी फंक्शन कंटिन्यूअस होता है तभी उसका derivative निकालते हैं, अदरवाइज नहीं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अगर इस फंक्शन के ऊपर कहीं पर भी मैं एक ड्रॉ कर दूँ टेंजेंट इस तरीके से, ओके, अगर मुझे निकालना है स्लोप ऑफ टेंजेंट तो वो क्या होगा, इस फंक्शन का निकालो derivative with respect to x, d y by d x. Yes, अगर आपको कोई भी फंक्शन दिया गया है एंड उस फंक्शन के ऊपर अगर आपके पास टेंजेंट है, अगर आपको उस टेंजेंट का निकालना है स्लोप, तो स्लोप कैसे निकलेगा, उस फंक्शन का निकाल दो derivative. तो इन शॉर्ट इसको हम एक तरह से बोलते हैं ग्रेडियंट। कई लोगों की वर्ड सुना होगा ग्रेडियंट, तो आप ग्रेडियंट बोलो या स्लोप ऑफ टेंजेंट बोलो, बोथ आर सेम। लेकिन दोनों चीज़ फाइंड करने के लिए मुझे पास क्या होना चाहिए, फंक्शन, और उस फंक्शन का क्या निकालेंगे, derivative. मतलब ये होता है यहाँ पे, कहने का मतलब क्या चाहता हूँ यहाँ पे कि अगर ये फंक्शन कंटिन्यूअस होगा तभी उसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ कर सकता हूँ, ध्यान देना, अगर ये फंक्शन कंटिन्यूअस है तभी उसके ऊपर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर सकता हूँ। अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर सकता हूँ मतलब मैं टेंजेंट का स्लोप फाइंड कर सकता हूँ। अगर मैं टेंजेंट का स्लोप फाइंड कर सकता हूँ मतलब मैं d y by d x find कर सकता हूँ। क्लियर? सोचो अगर यहाँ पे होता ब्रेकिंग पॉइंट, मान लो यहाँ पे होता ब्रेकिंग पॉइंट, एग्जाम्पल यहाँ पे आपका लाइन ड्रॉ नहीं होता, ब्रेकिंग पॉइंट होता, तो क्या करते हैं, यहाँ पर मैं टेंजेंट ड्रॉ कर सकता था? नहीं। अगर यहाँ पे ब्रेकिंग पॉइंट है मतलब यहाँ से टेंजेंट ड्रॉ नहीं होगा। अगर टेंजेंट ड्रॉ नहीं होगा मतलब आप टेंजेंट का स्लोप नहीं फाइंड कर पाओगे, क्योंकि जब टेंजेंट है ही नहीं तो स्लोप कैसे फाइंड करोगे, और जब स्लोप नहीं है तो d y by d x नहीं है। That means if a function is continuous then it is differentiable. Clear? ये था पूरा कॉन्सेप्ट ऑफ Differentiation. मतलब अगर किसी ने भी आपसे पूछा व्हाट इज Differentiation, तो आप क्या बोलोगे, the rate of change in function is known as Differentiation. और जब आप बात करेंगे मेन Definition की तो यही है, किसी भी फंक्शन का अगर आपने लिमिट फाइंड कर लिया मतलब उसका आप derivative फाइंड कर सकते हो। अगर किसी भी फंक्शन का लिमिट नहीं निकलता तो आप उसका derivative भी निकाल नहीं सकते, क्योंकि लिमिट नहीं निकला मतलब वो डिसकंटिन्यूअस है, राइट। अगर वो डिसकंटिन्यूअस है मतलब मैं वहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ नहीं कर सकता। अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ नहीं कर सकता तो उसका स्लोप भी नहीं आएगा, उसका स्लोप नहीं आएगा मतलब d y by d x नहीं आएगा, और d y by d x क्या होता है, एक तरह से derivative. ओके, तो ये था हमारा पूरा बेसिक्स। क्लियर? तो Differentiation इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब क्या होता है, जो आपका Differentiation होता है गाइस, इसके अंदर कुछ बेसिक टर्म्स होते हैं, मतलब वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, कई लोगों को कंफ्यूजन होता है। सो मान लो अगर आपके पास y एक फंक्शन है, आप उसका निकाल रहे हो derivative with respect to x, तो क्या हो जाएगा d y by d x, right. अगर आपने एक बार और derivative निकाला तो क्या मिलेगा बोलो, d two y by D x square. अगर आप एक और बार निकालते हो तो बोलो क्या होगा, d three y divide by d x cube. देखो रीड कैसे करते हैं, d y by d x, so d two y divide by d x square. तो डी टू बोल दिया मतलब मैंने दो बार निकाला है derivative, कितनी बार, two times with respect to x के थ्रू। देन अगर मैं बोलता हूँ d three y, that is what, d three y d x cube, का समझे? इस तरीके से दिखा सकते हैं, या इसको मैं दिखा सकता हूँ इस तरीके से भी। For example y one y two, अगर आपको वाई दिया गया राइट, या हो जाएगा आपका वाई थ्री, तो y one y two y three, तो वाई वन क्या होगा आपका first time derivative, second time derivative, third time derivative. या तो आपको इस तरीके से भी कहीं कहीं दिखा सकते हैं, y dash, y double dash and y triple dash. अगर इन केस वाई के प्लेस पर अगर एफ ऑफ एक्स दिया है तो उसका derivative आप कैसे दिखाओगे, yes, f dash x, f double dash x and f triple dash x. तो इस तरीके से derivative को रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। जब आप वन टाइम derivative निकालते हो तो उसे हम बोलते हैं फर्स्ट ऑर्डर derivative. अगर आप सेकंड टाइम फाइंड करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं बोलो, सेकेंड ऑर्डर derivative. अगर आपने तीसरी बार निकाला तो उसे हम क्या बोलेंगे, थर्ड ऑर्डर derivative. समझ गए? तो ये था हमारा बेसिक्स ऑफ Differentiation. तो Differentiation में किस तरीके से definition होता है एंड किस तरीके से चीज़ों को हम रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? आई होप कि वो सारी चीज़ें आपको समझ आई होंगी। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसके कुछ बेसिक स्टार्ट करने के पहले जो हमने फॉर्मूलेज ऑलरेडी इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े हुए हैं वो सारे फॉर्मूले एक बार मैं आपको लिखा देता हूँ, ठीक है। First formula, d by d x of constant is equal to zero. अगर मैं किसी भी कांस्टेंट की बात करूँगा तो हमेशा याद रखना गाइस, हर कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, जीरो। मतलब आप किसी भी कांस्टेंट का derivative फाइंड करते हैं हमेशा उसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो। मतलब जैसे मैं आपको बोलूँ d by d x of five, that is zero. Clear? तो कांस्टेंट वैल्यू आ गया मतलब उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। ये हो गया मेरा एग्जाम्पल। ये जो सेकेंड फॉर्मूला है d by d x of x, x का derivative क्या होता है guys, one. Third formula d by d x of x square, बोलो एक्स स्क्वायर का derivative क्या होता है, टू एक्स। याद कर लो सब लोग, अभी कुछ derivative आपको बेसिकली समझ जाएगा एग्जैक्टली क्या होता है। एक्स स्क्वायर का derivative बोलो क्या होता है, टू एक्स।
Fourth one, d by d x of x raise to n. यहाँ पे x आपका वेरिएबल है और n आपका पावर है, पावर मतलब कुछ नंबर रहेगा, तो ये वेरिएबल रेज टू कांस्टेंट है एंड नंबर है मतलब कांस्टेंट है ना, so variable raise to constant. जब कभी भी आपका वेरिएबल रेज टू कांस्टेंट आएगा तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये n को आगे ले लो तो n into x raise to n minus one, okay, n into x raise to n minus one, ये हो गया मेरा x रेज टू एन का derivative. जैसे मैं आपको एग्जांपल अगर इसमें दूँ तो मान लो कि अगर मैं बोलता हूँ d by d x of x raise to seven, तो करना क्या है आपको, सेवन आगे लेना है, ले लिया हमने, फिर x लिखो और पावर क्या कर दो सेवन माइनस वन, तो सेवन माइनस वन वो क्या हो जाएगा आपका seven into x raise to six. D by d x of root x, so root x का derivative क्या आता है, one divided by two root x, समझ गए। Sixth one, d by d x of log x, log x का derivative क्या होता है बोलो, one upon x. Seventh one, d by d x of one upon x, one upon x का derivative क्या होता है, minus one upon x square. Very good. अभी इसी के ऊपर मैं एक और फॉर्मूला आपको देता हूँ, d by d x of one upon x raise to n, तो एक्स रेज टू एन का derivative क्या होता है, minus n x raise to n plus one. ये कैसे हुआ ध्यान देना है, बहुत ईजी। जब कभी भी आपको one upon x raise to कोई भी पावर दिख गया तो करना क्या है, उसी पावर को ऊपर माइनस के साथ में लिख दो, दैट इज माइनस एन, और नीचे वाले का पावर एक इंक्रीज कर दो। मतलब अगर मैं एग्जांपल देता हूँ तो कैसे एग्जांपल देता हूँ, जैसे अगर मैं बोला d by d x of one upon x raise to five, तो आंसर क्या होगा, फाइव ऊपर बट माइनस साइन के साथ, तो minus five divide by x raise to five का नेक्स्ट मतलब क्या हो जाएगा, five plus one that is six, तो एक्स रेज टू सिक्स। जैसे कि आप यही देख लो, इसका यहाँ पे पावर क्या है वन, राइट। जब ये एक्स रेज टू वन है, ध्यान देना, जब ये एक्स रेज टू वन है तो वन का ऊपर जाएगा माइनस वन, फिर इसका नेक्स्ट कर दो that is x raise to two, confirm. ये हो गया हमारे कुछ बेसिक्स फॉर्मूले एट तक के। अब इसके बाद भी कुछ फॉर्मूलेज आते हैं, जैसे मैंने बोल दिया formula number nine, d by d x of a raise to x. अब ध्यान रखना यहाँ पे ए क्या है, यहाँ पे ए जो रहेगा वो कांस्टेंट है और एक्स यहाँ पे वेरिएबल है। ये जो आपका ए रेज टू एक्स होता है उसका derivative क्या हो जाएगा बोलो, a raise to x into log a. जैसे मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ एग्जैक्टली क्या होता है, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ। जैसे मैंने बोल दिया d by d x of three raise to x, तो थ्री कांस्टेंट एक्स वेरिएबल, तो बोलो आंसर क्या आ जाएगा, three raise to x into log a. तो यहाँ पे ए का रोल कौन प्ले कर रहा है, थ्री, दैट इज लॉग थ्री, इजी। तो क्या नाइन्थ, नाइन्थ के बाद आता है tenth number formula, d by d x of e raise to x. ये जो आपका ई रेज टू एक्स है, यहाँ पे ई कांस्टेंट होता है रखना, एक्सपोनेंशियल की value two point something seven one होती है, तो एक तरह से हमने बोल दिया ई कांस्टेंट, तो e raise to x, e raise to x का मतलब क्या होता है, e raise to x into log e, but log e की वैल्यू वन होती है क्योंकि बाय डिफॉल्ट अगर लॉग का कोई बेस यहाँ पे नहीं है तो वहाँ पे बेस क्या हो जाएगा ई, और log of any number to itself, याद है अगर आपने सीखा होगा log of a to the base a, उसकी वैल्यू क्या होती है वन, वैसे ही log of e to the base e की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो e raise to x into one. तो in short e raise to x का derivative बोलो क्या होता है, e raise to x. Very good, confirm. तो ये कुछ अलजेब्रिक, अ, एक्सप्रेशंस थे जिनका मैंने derivative फाइंड किया। अब जो मैं आगे के derivative फाइंड करने वाला हूँ वो सारे क्या आपके ट्रिग्नोमेट्रिक। जैसे क्वेश्चन नंबर हम बोलते हैं टेंथ के बाद इलेवेंथ, हमने बात कर दिया d by d x of sine x, sine x का derivative बोलो क्या होता है बच्चों, cos x. Twelfth number d by d x of cos x, बोलो कॉस का derivative क्या होता है, minus sine x. Very nice. Thirteenth d by d x of tan x, tan x का derivative होता है sec square x. Fourteenth d by d x of cot x, cot x का derivative होता है minus cosec square x. Fifteenth d by d x of sec x, sec x का derivative होता है sec x into tan x. And sixteenth वाला लास्ट फॉर्मूला है d by d x of cosec x, तो बोलो क्या होता है minus cosec x into cot x. अब कहीं कहीं पे आपको ध्यान देगा कि कहीं कहीं पे माइनस आ रहा है, कहीं कहीं पे प्लस आ रहा है, तो कोई बात नहीं, आपको याद करने की ज़्यादा टेंशन नहीं है। सिर्फ इतना याद रखो कि जहाँ जहाँ पे को आ रहा है, राइट ना, उसके आंसर में क्या आ जाएगा, माइनस। सो अभी तक हमने फॉर्मूला फिनिश कर दिया, मतलब ये सारे कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूलेज थे। सो गाइज हमने ये सारे फॉर्मूलेज फिनिश कर दिए, टोटल सिक्सटीन फॉर्मूलाज हैं, मतलब ये आपको फॉर्मूले ए नहीं आओ कैसे भी करके याद होना चाहिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो एंड इसका चाहिए तो आप प्रिंट आउट निकाल दो या अपने आप से खुद से लिख करके इसको अपने बेडरूम में आप कहीं पर भी रहे, जहाँ पे भी आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो वहाँ पे इसे आप चिपका दो। एंड एवरी टाइम आपको याद करने की जरूरत नहीं, एवरी टाइम आप सोने से पहले एंड जागने के बाद सिर्फ और सिर्फ ये फॉर्मूला एक बार रीड करना है, सिर्फ रीड करना है, देखना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये फॉर्मूले आपने कर दिए। अब ये फॉर्मूले के बाद मैं आपको अलजेब्रा एक्सप्लेन करूंगा। सो जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका अलजेब्रा ऑफ derivative. Okay, so algebra of derivative की बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे u plus v rule. Okay, so u plus v rule क्या होता है, जैसे हमने बोल दिया d by d x of u plus v, तो क्या हो जाएगा, मैं derivative एक बार u का लूँगा और एक बार v का लूँगा, तो बोलो क्या हो जाएगा answer, derivative of u with respect to x plus derivative of v with respect to x. ठीक है, इसे हम बोलते हैं u प्लस v। जो सेकेंड है आपका उसे हम बोलते हैं u minus v rule, that means d by d x of u minus v अगर मुझे दिया गया है, राइट, तो मैं क्या करूंगा, एक बार u का निकालूंगा derivative और एक बार v का निकालूंगा। तो बोलो क्या हो जाएगा, d by d x of u with respect to x, बीच में माइनस है इसलिए minus, and derivative of v with respect to x, confirm. तो हो गया u plus v rule और second one is u minus v rule. अब जो आपका थर्ड रूल आता है, third rule, rule number three, so rule number three को हम बोलते हैं u v rule. Okay, so u v rule क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, d by d x of u v that is equal to, अब ध्यान देना, जब कभी भी हम you we rule apply करते हैं तो you we मतलब क्या होता है, दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन। एग्जाम में या कहीं भी किसी भी क्वेश्चन में अगर दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन दिख गया तो निकालना तो दोनों का derivative है, बट एक साथ नहीं, मतलब एट अ टाइम। अगर आप u का derivative निकालते हो तो v को कॉपी करोगे, अगर आप v का निकालते हो derivative तो आप u को कॉपी करोगे। देखो मैं ऐसे इसको, इसको बोलता कैसे हूँ, first as it is derivative of second. देखो मैंने सिर्फ सेकंड का derivative लिया, फर्स्ट को लिया क्या नहीं, first as it is plus second as it is, तो सेकंड को कॉपी कर रहा हूँ मैं d by d x of u। देखा आपने, तो अगर मैं v का निकाल रहा हूँ derivative तो u को कॉपी करके रख रहा हूँ, अगर जब u का निकाल रहा हूँ derivative तो आप v को कॉपी करके रख रहा हूँ। ठीक है, अगर इसी चीज़ को मैं अगर फॉर एग्जांपल तीन टर्म में दिखाता हूँ, मतलब जैसे for example d by d x of u v and w, तो मान लो अगर मैं निकालता हूँ पहले u का derivative, तो मैं कैसे लिखूंगा, d by d x of u, मैं v w copy करूंगा, प्लस अगर मैं निकालता हूँ d by d x of v, तो u and w copy करूंगा। अगर फॉर एग्जांपल मैं फाइंड करता हूँ d by d x of w, तो u and v copy करूंगा। देखा आपने, तो एक टाइम पे मैं एक ही निकालूंगा derivative, बाकी सबको एज इट इज रखूंगा। इसे हम क्या बोलते हैं, you we rule. Okay, third के बाद जो आपका फोर्थ फॉर्मूला आता है उसे हम बोलते हैं u divide by v rule या u upon v rule. Okay, तो होता क्या है, जैसे मैं आपसे कहूँ d by d x of u divide by v, तो याद कैसे किया था, बहुत ईजी है, u upon v rule.
आप पहले बीच में एक लाइन ड्रॉ कर दो, फिर नीचे देखो क्या बेटा वी, तो वी का बोलो क्या लिख दो, वी स्क्वायर। हमेशा देखो मैं ऐसे लिखता हूँ, वी स्क्वायर आपने लिख दिया, ओके। अब इसी वी को ऊपर कॉपी कर दो, कर दिया आपने। अब बचा कौन, वी स्क्वायर लिखने के बाद उसी वी को आपने ऊपर कॉपी कर दिया। अब बचा कौन है, यू, तो क्या लिखो, d by d x of u, फिर माइनस करो, अब इंटरचेंज कर दो, तो जो यू है राइट, उसका आपने derivative निकाला था और वी को कॉपी किया था। अब यहाँ पे वी का निकालो derivative, यू को कॉपी करो, मतलब यू कॉपी कर दो and d by d x of yes. अगर आप ध्यान दोगे तीनों साइड, मतलब जितने भी बाहर के साइड देखो, यहाँ पर भी वी है, बाहर वी है, नीचे वी है, बीच में यू है, मतलब आपको समझ आ जाएगा कि वी बाहर साइड होते हैं राइट, और अंदर साइड क्या रहेगा आपका यू। सो इस तरीके से चार फॉर्मूले हैं और ये चार फॉर्मूले कभी भी कहीं भी किसी भी प्लेस पर derivative के अंदर आ सकते हैं। ये फॉर्मूले एक्सप्लेन करने के बाद मैं आपको कुछ ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले देता हूँ जो कि derivative और इंटीग्रेशन दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। सो जो नेक्स्ट टॉपिक है गाइस, ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज। अब इस फॉर्मूले के अंदर मैं कुछ ऐसे फॉर्मूलेज दूंगा जो कि आपको, आ, पूरे derivative पूरे इंटीग्रेशन में यूज़ होंगे। क्लियर? अगेन आप इसको, इसको चाहे आप खुद से लिख लीजिए, चाहे आप इसका प्रिंट आउट ले लीजिए, जो आपको दिल करे लीजिए, लेकिन जहाँ पर भी आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं अपने, फॉर एग्जांपल अपने बेडरूम में या अपने study टेबल के सामने, इसको उस तरीके से चिपका लीजिए। एंड चिपकाने के बाद आप एवरी नाइट सोने के पहले आप इसको देखो और जागने के बाद देखो, तो ऑटोमेटिकली ये फॉर्मूला याद करना ही नहीं पड़ेगा। एक बार आपने फॉर्मूले सारे देख लिए तो ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ऑटोमेटिकली वो दिमाग में आपका जाते रहेगा। और सेकंड पॉइंट, जब ये सारे फॉर्मूले आप यूज़ करके सम सॉल्व करोगे तो ऑटोमेटिकली वो और अच्छे से स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, चलो फॉर्मूला लिखते हैं हम लोग। सबसे first one basic formula, sine square theta plus cos square theta is equal to 1. Second, sec square theta is equal to 1 plus third one, cosec square theta is equal to 1 plus cot square theta. ये बेसिक फॉर्मूला जिसे हम बोलते हैं आइडेंटिटीज। अब जो नेक्स्ट फॉर्मूलेज आते हैं फोर्थ वन, जिसे हम बोलते हैं डबल, ठीक है, डबल के फॉर्मूलेज हैं, तो उसमें से फर्स्ट आता है that is what, sine two theta. Guys याद रखना साइन टू थीटा के दो फॉर्मूले होते हैं। फर्स्ट होता है टू साइन कॉस, याद रखना मैं एंगल कभी नहीं बोलता क्योंकि आप एंगल तो कुछ भी हो सकता है। अगर यहाँ पे टू थीटा है तो टू थीटा का हाफ क्या हो जाएगा थीटा, टू थीटा का हाफ क्या हो जाएगा थीटा, राइट। देन आपका हो जाएगा two tan theta divided by one plus tan square theta. Confirm. जो सेकंड आ रहा है आपका that is cos two theta. And cos two theta के होते हैं चार फॉर्मूले। तो फर्स्ट आपका होता है cos square theta minus sine square theta. अब कॉस पहले है ना, इसलिए ऐसे लिखो two cos square theta, तो two cos square theta minus one. Sine बाद में है इसलिए वन माइनस, इसे याद करने का तरीका कि पहले किसको बोलना होता है बाद में किसको बोलना होता है, बस सारी चीज़ें। और लास्ट है आपका one minus tan square theta divided by one plus tan square theta. Third one tan two theta का formula, that is what two tan theta divided by one minus tan square theta. So tan two theta का फॉर्मूला बोलो क्या होता है, two tan theta divide by one minus tan square theta. Clear? लगभग देखा जाए तो साइन टू थीटा के इस फॉर्मूले की तरह ही है, बस यहाँ पे प्लस और यहाँ पे क्या है माइनस। तो यहाँ पे याद रखना एस पी, तो एस पी और टी एम, इस तरीके से आप याद रखो। थर्ड फॉर्मूले के बाद जो आपका नेक्स्ट फोर्थ फॉर्मूला आता है, ओके, सो फोर्थ फॉर्मूला होगा आपका one plus cos two theta. अभी प्लस है इसलिए कॉस आएगा, प्लस कॉस ऐसा, तो two times of cos square theta, two theta का थीटा। अगर one minus cos two theta दिया गया है तो बोलो क्या हो जाएगा आपका माइनस साइन, ऐसा करके याद रखो, तो sine square theta. Very nice. जो फिफ्थ फॉर्मूला है वो आपका आएगा one plus sine two theta, one plus sine two theta. तो one plus sine two theta का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, बीच में प्लस है इसलिए plus sine theta the whole square. And अगर मैं बात करूँगा one minus sine two theta, so cos theta minus, क्योंकि प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस। ये हो गया हमारा डबल का फॉर्मूला। क्लियर? इसके बाद हमारा आता है ट्रिपल का फॉर्मूला। सो ट्रिपल में अगर हम बात करेंगे first one sine three theta, तो याद रखना thirty four. Sine three theta का फॉर्मूला होता है three sine theta minus four sine cube theta. अगर हम बात करेंगे second formula cos three theta की, तो उल्टा कर दो, मतलब four cos cube theta, four cos cube theta, क्योंकि ये क्या है फोर साइन क्यूब थीटा, इसको आगे लिखो लेकिन कॉस के टर्म में, तो फोर कॉस क्यूब थीटा बीच में माइनस, ये थ्री साइन थीटा उसको बाद में लिखो लेकिन कॉस के टर्म में, तो three cos theta. Okay, I think दोनों फॉर्मूले इजी है। जो थर्ड फॉर्मूला है टेन थ्री थीटा, वो होता है आपका three tan theta minus tan cube theta divide by one minus three times of tan square theta. ये हो गया हमारे ट्रिपल के फॉर्मूले। अब कुछ ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले, जैसे कुछ फॉर्मूले मैं आपको देता हूँ। फर्स्ट फॉर्मूला है ट्रिग्नोमेट्री के या इनवर्स के फंक्शन हम बोल सकते हो, tan inverse of x plus tan inverse of y का फॉर्मूला क्या होता है बोलो, tan inverse of yes x plus y divide by one minus x y.
So tan inverse of x plus tan inverse of y is equal to tan inverse of x plus y divided by 1 minus xy. जो सेकेंड फॉर्मूला है tan inverse of x minus tan inverse of y, तो प्लस है तो प्लस, फिर प्लस है तो माइनस। उसी तरीके से यहाँ बोलो क्या हो जाएगा आपका, माइनस है तो क्या हो जाएगा आपका x minus y divide by one plus x y, clear. तो माइनस है तो माइनस और ये माइनस है तो क्या हो जाएगा आपका प्लस। ये सारे बेसिक्स हैं, मतलब अगर आपको Differentiation स्टार्ट करना है, राइट, तो Differentiation स्टार्ट करने के पहले, derivative स्टार्ट करने के पहले आपको ये सारे बेसिक्स पता होने चाहिए। अगर आपको ये बेसिक्स पता नहीं है तभी आपको ये derivative चैप्टर क्या लगेगा, डिफिकल्ट। तो आज के चैप्टर में मैं सिर्फ और सिर्फ आज के टॉपिक में, आज के वीडियो में गाइस, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक्स एक्सप्लेन करना हूँ कि derivative क्या होता है, derivative का डेफिनेशंस क्या होते हैं, उसकी कौन कौन से स्टैंडर्ड फॉर्मुलेज हैं एंड उसके साथ साथ कौन कौन से ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मुलेज यूज होते हैं पूरे derivative और पूरे इंटीग्रेशन में। इसके अलावा भी जैसे बहुत सारे कंपाउंड एंगल के फॉर्मूले, देन फैक्टराइजेशन, डीफैक्टराइजेशन के फॉर्मूले, राइट, एलाइड एंगल के फॉर्मुलेज, बट वो उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होते, होते हैं कहीं कहीं पे बट हर जगह यूज़ नहीं होते। बट ये जो ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले गाइस, ये कहीं भी किसी भी वक्त किसी भी टाइम पे आ सकते हैं, राइट ना। तो इसके लिए इन सबको मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोलता हूँ और ये सारे फॉर्मूले एनी हाउ किसी भी तरीके से आपको पता ही होने चाहिए, राइट। याद रखना गाइस, कुछ तो थोड़ा एफर्ट डालना ही पड़ेगा आपको। अगर जब तक आप एफर्ट नहीं डालोगे तब तक आप कुछ नहीं कर सकते, राइट ना। तो आप थोड़ा सा एफर्ट डालिए, ऑटोमेटिकली आपको मैथमेटिक्स आसान लगने लगेगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं स्टार्ट करूंगा next topic, that is derivative का। Derivative में जो फर्स्ट फंक्शन है उसका derivative कैसे फाइंड करते हैं, वो सारी चीज़ें मैं वन बाय वन स्टार्ट करूंगा। आज के लिए बस इतना ही करते हैं। Thank you so much.
So इस तरीके से मैंने फिनिश किया कि derivative को डिफाइन कैसे करते हैं, definition of derivative and derivative के जो स्टैंडर्ड फॉर्मुलेज हैं वन बाय वन मैंने आपको एक्सप्लेन किया किस तरीके से अप्लाई करना होता है वो सारी चीज़ें। एंड उसके बाद मैंने आपको बताया कि ट्रिग्नोमेट्री किस तरीके से आपका derivative में यूज होता है, कौन कौन से फॉर्मूले आपके ट्रिग्नोमेट्री के यूज होते हैं derivative में। ये सारी चीज़ें मैंने फर्स्ट लेक्चर में फिनिश कर दिया। सो गाइस, जो मैं नेक्स्ट लेक्चर लूँगा उस लेक्चर में मैं आपको बेसिक्स ऑफ derivative, मतलब किसी भी बेसिक सम्स को कैसे सॉल्व करते हैं derivative के थ्रू या derivative कैसे फाइंड करते हैं, वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद मैं स्टार्ट करूंगा आपका कंपोजिट फंक्शन। उम्मीद है गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड अगर आप न्यू यूज़र हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ आप बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए सो that कि आपको मेरे चैनल्स के जो भी नोटिफिकेशन है, मेरी वीडियो के जो भी नोटिफिकेशन है, आपको सबसे पहले दिखाई दे। My dear friends and my dear students, आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए सो that कि जो भी मैथमेटिक्स के डिफरेंट डिफरेंट और डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स हैं वो मैं आपको बहुत आसानी से एक्सप्लेन कर सकूँ और आप बहुत आसानी से उसे सीख सकें, right. And last but not least, keep learning and keep practicing with VSM Academy. Thank you so much.